नमस्कार दोस्तों, कैसन में आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है आज आप कैसन CX-11 Action Camera के सभी features के बारे में जानने वाले हो कैसन CX-11 Action Camera आपको इस premium से box में मिलता है box के अंदर waterproofing case के अंदर action camera है action camera के साथ box में आपको बहुत सारे accessories मिलते हैं आज के वीडियो में इसके बारे में भी जानेंगे CX-11 Action Camera में दोस्तों आपको 30MP का lens मिलता जिसके साथ इसमें आपको 170 degree wide angle भी मिल जाता है साथी action camera में आपको 1.4 inch का LCD color display मिलता इसके front में और front में आपको एक flash lamp भी मिल जाता है और action camera के side में आपको speaker, SD out और type C charging port मिलता जिसमें आप type C external mic के साथ data cable लगा सकते हैं साथी इसके बगल में mic है और दूसरी तरफ आपको action camera का up and down button मिलता है और अगर down button को long press करते हैं तो ये main screen से front screen में चल जाता है और फिर से down button को long press करके आप इसके front screen से main screen में आ सकते हैं और उपर के दरफ में right side में आपको mode button मिलता है जिसे आप power on off कर सकते हैं और left side में shutter button है जिसे आप select button का का काम ले सकते हैं साथी action camera में आपको 2 inch का LCD touch screen display मिलता है और action camera के नीचे के दरफ में आपको bracket hole के साथ आपको battery door मिलता है जिसे आप slide करके open कर सकते हैं और action camera में आपको 1350 mAh का lithium ion बैटरी लगावा मिल जाता है और बैटरी को बहार निकालेंगे तो यहाँ पर micro SD card slot है जिसमें आप अपना 128GB तक micro SD card को इस action camera में यूज कर सकते हैं CX11 action camera में दोस्तों आपको 1 year का warranty मिलता है warranty register करने के लिए आप QR code को या WhatsApp नंबर पे अपने e-invoice को send करकर register कर सकते हैं और e-invoice Amazon या Flipkart के order history में जाके आप download कर सकते हैं action camera को waterproof case से बहार निकालने के लिए इस black color के clip को सामने के तरफ से उपर की तरफ खीचें clip को हटाएं, back door को पीछे के तरफ करें और आप action camera को बहार निकाल सकते हैं और बंद करने के लिए back door को सटाएं, clip को उसके उपर hook करके lock को प्रेस कर दें और microSD card लगाने के लिए battery door को slide करके open करें, इसमें से battery बहार निकाल लें तो SD card लगाने के बाद action camera को on करके, आपको सबसे पहले SD card को format करने, इसके लिए setting में जाएं, system setting में जाएं और उपर के तरफ में आपको format का option मिलेगा, यहाँ पर आप SD card को एक बार format जरूर कर लें और screen को नीचे से उपर के तरफ स्वाइप करके, यहाँ पर आपको quick select option मिलेगा, जिसमें आप video mode, time lapse video, slow motion, short video, underwater mode और auto low light के साथ, photo, photo time lapse और burst photo जैसे option को आप select कर सकते हैं और screen में setting को press करके, video resolution में आप इस action camera में 5K में 30 fps, 4K में 60 and 30 fps, 2.7K में 60 and 30 fps, 1080 pixel में 120 fps, 60 fps और 720 में 120 fps तक video record कर सकते हैं और video से photo mode में जाने के लिए फिर से screen को नीचे से उपर के तरफ में swap करें, और नीचे के तरफ एक वफिस से swap करें, यहाँ पर आपको photo mode मिल जागा, यहाँ से आप photo ले सकते हैं और इस action camera में दोस्तों आपको long exposure photo लेने का option में मिलता है, इसे set करने के लिए setting में जाएं, और photo setting में नीचे के तरफ जाएंगे तो आप देखेंगे, यहाँ long exposure लिखा है, इसे open कर ले, यहाँ पर आप अपने हिसाब से कितना second set करना चाते, long exposure photo लेने के लिए उसे आप set कर स सकते हैं, इस पर अपर से नीचे के तरफ स्वैप करके आप action camera का wifi औल फाइँ ओन उफ कर सकते हैं, बिल्डेन माइक ऊण आफ कर सकते हैं, और स्क्रीन को लोग भी कर सकते हैं, और स्क्रीन को आप left से right की तरफ स्वैप करते हैं, तो यहाँ पर आप video setting और system setting में जो भी अप वीडियो बना रहे हैं और उसमें audio record नहीं हो रहा है तो action camera में record sound option बंद है screen को नीचे के तरब swap करके यहां से आप इसे on कर सकते हैं action camera को मैंने अपने selfie stick पे लगा रखा है और external mic मेरे हाथों में है जैसा कि आप देख पा रहे हैं इसका मतलब है कि अभी आप जो मेरी voice चुन रहो इस action camera का अपना जो built-in mic है उसके through सुन पा रहे हो तो आपके action camera में video record करते समय अगर आपका action camera अपने आप ही off हो जाता है तो इसे ठीक करने के लिए setting में जाएं और system setting में नीचे के तरब जाएं यहाँ पर power off system में इसे open कर लीज़े और यहाँ से आप इसे off कर सकते हैं साथ ही आप इसमें 1 minute, 3 minute और 5 minute में इसे set भी कर सकते हैं दोस्तों गर आपके action camera में video को record करते समय स्क्रीन पे जो भी time remain वेगर दिया गया यह सब अगर आपको ultra नजर आ रहा है इसे ठीक करने के लिए setting में जाएं और system setting में up set down option इसे off कर दीजे अब action camera में time remain वेगर सब को सीधा हो जागा यह action camera का एक feature है जहाँ पर आपको action camera को ultra use करना होता है वहाँ पर यह आपके काफी काम आता है CX11 action camera में दोस्तों आपको zoom in out option मिलता है इसे use करने के लिए जब आप video को play करते हैं तो screen के right side में आपको plus और minus का sign मिलेगा जहाँ से आप इसे zoom in, zoom out कर सकते हैं साथ ही आप इस option को photo mode में भी use कर सकते हैं CX11 action camera के साथ आपको एक remote मिलता है इसे connect करने के लिए action camera के dawn button को एक बर प्रेस कीजिए left side में नीचे के दरब में आर लिखा नजर आगा मतलब कि remote connect हो चुका है और action camera के dawn button को एक बर मैं फिर से प्रेस करूँगा तो यह disconnect हो जाएगा इस action camera में दोस्तों आपको wind noise reduction option पे मिलता है इसे on करने के लिए setting में जाएं और video setting में सबसे नीचे में आपको wind noise reduction option मिलेगा यहां से आप इसे on या off कर सकते है जैसा कि आप सभी देख रहे है action camera के lens के ठीक नीचे आपको एक flash lamp मिलता है इसे on करने के लिए setting में जाएं और system setting में आपको flash lamp option मिलेगा यहां से आप इसे on या off कर सकते है जब भी आप इस action camera से 5K या 4K में वीडियो को record करते तो action camera बहुत ही हलका सा heat होता है तो उससे action camera में और आपके video में मतलब video quality में कोई भी फर्क नहीं पड़ता है इसको आप ध्यान रखेगा कई सारे लोग सोचते हैं कि action camera हीट हो रहा है तो action camera में कोई problem होगा ऐसी कोई बात नहीं है मेरे पास GoPro Hero 10 भी है और उससे भी मैं जब वीडियो को record करता हूँ तो वो भी दोस्तो हीट होता है और आपको ये भी बता दूँ कि Hero GoPro 10 हैंग भी होता है बहुत सारे कम लोग होगे जिन्हों ने ये चीज़ बताई होगी आपको कैसन CX-11 Action Camera के बैटरी को चार्ज करने के लिए दोस्तों आपको इस Action Camera के साथ Charging Case के साथ Dual Battery मिलता है जिसे आप आपने कोई भी पुराने 5V 1A के Charging Adapter से इसे चार्ज कर सकते हैं बैटरी चार्ज करते वक इसके केस में अगर Blue Light जल रहा है तो इसका मतलब है कि बैटरी फुल चार्ज हो चुका है अगर Red Light है तो ये बैटरी को भी चार्ज कर रहा है और आप चाहो तो वीडियो रिकॉर्ड करते वे भी action camera को चार्ज कर सकते हैं और action camera के बैटरी को फुल चार्ज होने में करीब 2-3.5 घंटे का टाइम लगता है action camera को आपके phone के wifi के साथ connect कर निकले action camera के अब बटन को 2 सेकेंड के लिए प्रेस कीजे आप देखेंगे इसका wifi on हो जाएगा इसमें ID है iSmartDV2 और password है 1234567890 इसके बाद आप अपने phone में play store पर जाके iSmartDV2 app को download कर लें और उसमें ID और password डालें फिर अपने phone में जाके अपने data pack को on करें GPS location को on करें और wifi को on करें और wifi में iSmartDV2 app को connect करें इसके बाद iSmartDV2 app को open कीजे open करने के बाद यहाँ पर जैसा कि आप देखेंगे add new camera option आ रहे हैं से tap कीजे wifi को connect करने के लिए से tap कीजे और push second के अंदर आप देखेंगे आपका action camera इसके साथ connect हो जाएगा अब आप देखेंगे action camera आपके phone के साथ connect हो चुका है और इसे disconnect करने के लिए आपको फिर से wifi के up बटन को एक बार प्रेस करना और यह disconnect हो जाएगा कैसन CX11 action camera के साथ आपको C type का बहुत ही अच्छी quality का एक mic मिलता है इसे use करने के लिए सबसे पहले action camera के सही port में इसे लगाएं इसके बाद action camera के setting में जाएं और system setting में जाएंगे तो वहाँ पर आपको microphone option मिलेगा इसे tap कीजिए और यहाँ पर आपको built-in और external नजर आ रहा है यहाँ पर आपको external कर देना है इसके बाद आप इस mic को use कर पाएंगे और आप दोस्तों एक बाफी से फिर में 4K 60fps CIS on है external mic मैंने लगा दिया है और आपको voice में काफी फर्क पता चल रहा होगा और इससे पहले मैं इस mic को test कर चुका हूँ और मैंने देखा कि इस action camera के साथ जो आपको यह और एक बात का दोस्तों आपको ख्याल रखना अगर आपको external mic को यूज नहीं करना है तो यहाँ पर आपको external से इसे built-in में कर देना है अभी आप जो दोस्तों वीडियो देख रहे हैं इस वीडियो में EIS electronics image stabilization off और आप देख रहे हैं वीडियो काफी शेक हो रहा है इसे ठीक करने के लिए action camera के setting में जाएं और वीडियो setting में आपको EIS नजर आएगा यहाँ पर आपको दो option है wide और narrow तो आप इसे wide में कर दें और अब आप देख रहे हैं इस वीडियो में EIS on है तो वीडियो काफी stable हो गया है तो EIS का दूस्तों यही खास फैदा होता है इसे ठीक करने के लिए action camera के setting में जाएं और वहाँ पर अगर action camera में EIS on है तो उसे सबसे पहले आप off कर दीजे इसके बाद नीचे के दरब में जाएं यहाँ पर LDC नजर आ रहा है यह distortion है इसे on कर दीजे और आप जो वीडियो देख रहे हैं इसमें distortion on करने के बाद आप दे distortion को या फिर EIS को अभी EIS off है तो आप मैं वापस जाके LDC को distortion को off करता हूं तब इसमें EIS को option आएगा यह बात आप हमेशा ध्यान रखेएगा अगर आप दोस्तों अपने बनाएवे वीडियो को अपने फोन में एडिट करते हैं तो आप action camera से micro SD card को बहार निकालें card reader में लगाएं और direct अपने फोन में लगा के वीडियो और फोटो को transfer करें और उसके बाद आप वीडियो एडिट करें आपको एक बहुत ही अच्छा वीडियो quality मिलेगा और आप अगर अपने वीडियो को computer ए laptop पे एडिट करते हैं तो आपको action camera के साथ एक बहुत ही अच्छी quality का data cable मिलता है इसे आप अपने computer ए laptop के साथ connect करें और action camera के साथ connect करें connect करने के बाद आपको action camera में तीन option नज़र आएगा transfer file, webcam और charging only इसमें आपको webcam भी मिल जाता है तो आपको transfer file को tap करना है आपके computer ए laptop में पेज ओपन होगा जिसमें photo में आपके लिए गए सभी photo और video file में आपके लिए गए सभी video आपको मिल जाएंगा यहां से video को download करके आप video edit करें आपके बहुत ही अच्छा video quality मिलेगा जैसे कि आप सभी जानते catson cx11 action camera में आपको type c charging port मिलता है इसका खास फैदा है कि जब आप battery को charge करते तो इसे action camera में battery जल्दी charge होता है और battery का health भी काफी अच्छा रहता है जिससे battery लंबे दिनों तक ज़्यादा अच्छा backup देता है साथी type c external mic मिलने से इस action camera में जब आप video record करते हैं external mic से तो आपको बहुत ही अच्छा voice quality भी मिल पाता है helmet में action camera को mount करने के लिए मैंने kassan company का chin strap mount को use किया है इसका quality बहुत ही अच्छा है और इसके पीछे के दरब में rubber material लगा हुआ है जिससे action camera helmet में बिलकुल भी slip नहीं करता और अपनी जगा में रहता है साथी kassan company आपके लिए बहुत ही अच्छे quality का एक और new chin mount लेके जिसमें original 3M का tape भी लगा है और मैंने देखा कि इसमें बहुत ही अच्छा plastic material का use किया गया है जो बिलकुल भी crack नहीं करता है बहुत ही flexible है और आप सभी इस image में देख पारें कि मैंने action camera को किस तरह से अपने helmet में mount किया आपको भी इस तरह से action camera को helmet में mount करना है साथी action camera के साथ जो आपको mic मिलता मैंने इसे chin strap के ठीक center में लगा है जहाँ पे आपको arrow नज़र आ रहा है अभी दोस्तों मैंने action camera को अपने helmet में लगा दिया है जैसे कि आप देख पा रहे हैं और किस तरह सेट किया है आपके screen पर आपको नज़र आ रहा है साथी मैंने जो इसका iSmart dv2 app है उसके थूँ मैंने phone को connect कर दिया angle को set करने के लिए इस तरह आप भी अपने action camera का angle set कर पाएंगे motor vlogging करने से पहले और अभी frame है 2.7 के 30fps EIS on है और action camera का जो mic है मैंने helmet के ठीक सामने chin में लगाया है जहां पर आप अभी photo में देख पा रहे हैं तो आईए scooter को right करते हैं और जैसे कि मैंने आपको बताया mic chin के सामने है scooter के speed 45-50 km per hour हो चुका है और अब आपको कुछ इस तरह का view मिलेगा और इस तरह का voice का quality मिलेगा मेरा अंदाज़ा कि voice quality आपको काफी अच्छे मिल रहागा क्योंकि इससे पहले मैं इस mic को test कर चुका हूँ ऐसे वीडियो बनाते हुए और action camera को अगर आप chest strap में use करते हैं तो आपको कुछ इस तरह का wide angle मिल पाता है अगर आप वीडियो record कर रहे हैं और आपके वीडियो में date stamp आप उसे हटाना चाते हैं तो आप setting में जाएं और system setting में जाएंगे तो यहाँ पर आपको date stamp लिखाव नजर आ रहा इसे open करें और यहाँ से आप इसे off कर सकते हैं और अगर आपको date on time को set करना है तो आप setting में जाएं और system setting में आपको date on time लिखाव से tap कीजें यहाँ से आप इसमें date, month, year, hour, minute सब set कर पाएंगे जब आप action camera से 15-20 minute को कोई भी video बनाते तो action camera उसे 10-11 minute के duration में divide कर देता है जैसे कि आप अपने screen पर देख रहे हैं इसका खास फायदा है कि जब आप video download करते हैं या फिर video edit करते हैं तो आपको काफी आसानी हो जाती है दोस्तों गर आपने CX-11 action camera लिया है और आप इसके video quality को test करना चाते हैं तो कभी भी घर के अंदर indoor में video quality को test ना करें गर के अंदर सही light नहीं होती है टेस्ट करने के लिए action camera को घर से बाहर लेके जाए किसी अच्छे सो location में और वहाँ पर जाके video बनाए और उसके बाद आप देखेगा इसमें आपको बहुत यह अच्छा video quality मिलेगा दोस्तों अपने कैसन cx11 action camera लिया है और आप चाहते हैं इस action camera से बनाए वीडियो को edit करना तो आप play store पर जाकर वी एन वीडियो एडिटर या फिर cap cut वीडियो एडिटर में वीडियो को edit करें दोस्तों अगर आपने कैसन cx11 action camera लिया है और इससे अगर आप 4K में वीडियो बनाते हैं तो आपको बहुत यह अच्छा video quality मिलता है साथ ही आपका वीडियो बिल्कुल भी lag नहीं करता है कार मोट को यूज करने के लिए आपको सबसे पहले तो action camera suction cap लेना होगा अगर आप Amazon से 15.1 या कैसन का 14.1 action camera ऐसे सिरिस क्रिट लेते तो इसमें आपको कार suction cap मिल जाता है और action camera में कार मोट आउन करने के लिए setting में जाएं और system setting में आपको कार मोट option मिलेगा इसे आप on कर ले और उसके बाद section cap को लेके action camera के नीचे bracket हो ले उसमें action camera को fit कर ले कार में fit करने के बाद जैसा कि आप देख रहे हैं स्क्रीन में आपको वीडियो तो सीधा नज़र आ रहा है action camera को waterproof case से बाहर निकाने के लिए waterproof case के उपर black clip है इसे उपर के तरफ अनलोक करें clip हटाएं और back door को बाहर के तरफ करके action camera बाहर निकालें फिर से back door को उसके उपर सटा के clip लगा के प्रेस कर दें यह लॉक हो जाएगा और action camera cage frame के साथ आप एक rubber material का lens cap मिलता है इसे लगाने से action camera के lens में scratch नहीं लगेगा और आपको हमेशा action camera से अच्छा video quality मिलेगा action camera में cage frame लगा के आप इसे अपने helmet में यूज़ कर सकते हैं chest trap में यूज़ कर सकते हैं और tripod में भी यूज़ कर सकते हैं mini tripod में action camera को fit करके आप ब्लॉक कर सकते हैं और cage frame के उपर एक attachment लगाने की जगा दीगे जिसमें आप अपना shotgun mic और LED light भी लगा सकते हैं और यूज़ दो को अपना प्रड़ में यूज़ कर सकते हैं में यूजब आप गार वगारा जगे और एक में गारा भाने उप शोज़ दो इन वार गारा के लाओेशों बारा बार貝ाव पर रण जबत्स्रावब्स्रावब्स्रावण झाल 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 झाल